Hello students, welcome to Ayuraspirant. This is doctor Gaurav Mehra and इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 2024 का जो AIAPGET का फॉर्म है वो किस तरीके से भरा जाएगा, कहाँ से आप क्या-क्या डाउनलोड कर सकते हैं। बट उससे पहले मैं आप लोगों से यही बोलूँगा कि एक बार इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जो है उसको एक बार पढ़ लीजिए, क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन उसमें दी होती है जो हम इग्नोर कर देते हैं, जो या तो एडमिट कार्ड के टाइम पे काम आती है या फिर जब आप दोबारा से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे होते हैं, या फिर जब आप काउंसलिंग के टाइम पे कुछ डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर रहे होते हैं एनटीए की वेबसाइट से, या अपना स्कोर कार्ड डाउनलोड कर रहे होते हैं, उस टाइम पे आपको नीड होती है और उस टाइम पे आपने ये पढ़ा नहीं होता है तो आप कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिस कर देते हैं। ठीक है, मुझे कोई इशू नहीं है, मैं तो एक वीडियो और बना दूंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप लोग एक बार उसको देख लें, खुद से हाईलाइट पॉइंट्स पढ़ लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा उसमें पंद्रह बीस मिनट लगेंगे। ठीक है, चलिए आप step by step देख लेते हैं क्या प्रोसेस है। तो आप गूगल पे सर्च करेंगे एग्जाम एनटीए, तो फर्स्ट लिंक आएगा exam dot N T A dot A C dot in. पहले ही लिंक पे क्लिक करके पहला ही कॉलम पे क्लिक करना है एंड then आपको क्रिएट रजिस्ट्रेशन वगैरह करना है, क्रिएट रजिस्ट्रेशन करना है। यहाँ पर आपको ऊपर लेटेस्ट न्यूज़ के बगल में दिख रहा होगा कि क्रिएट हेयर रजिस्ट्रेशन। उसमें आने के बाद में पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। इसमें आपको लेफ्ट साइड पे दिख रहा होगा न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर। इसको करने से पहले आपको ऊपर यहाँ पे दिख रहा होगा डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, ये यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। और जो मैं पढ़ने के लिए बोल रहा था वो यही, अ, अ, पीडीएफ है, एक बार इसको पढ़ लेना। ठीक है, इसमें तीन स्टेप होंगे आपके फॉर्म भरने में, first step, second step and third step. First step में आपको रजिस्टर कराएगा वो आपकी ईमेल आईडी से, जो कि यूज होगी बार-बार आपको लॉगिन करने में या स्कोर कार्ड एग्जाम के बाद स्कोर कार्ड डाउनलोड करने में। तो ईमेल आईडी ऐसी रखिएगा जो आप एक्सेस कर पाते हो और तीन चार महीने तक उसको एक्सेस कर सकते हो। स्टेप टू में आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, अपना फोटोग्राफ अपलोड करना है, सिग्नेचर करना है, कैटेगरी सर्टिफिकेट अपलोड करना है। ठीक है, वो हम देख लेंगे क्या क्या रिक्वायरमेंट है अभी। तो सीक्वेंस से चलेंगे, फॉर्म भरते हुए चलेंगे। और स्टेप थ्री में फाइनली हमें फीस पेमेंट करनी है, वो it could be through net banking, debit card, credit card, UPI. ठीक है, फीस आपके सामने दिख रही है आपको, सत्ताईस सौ है जनरल के लिए और चौबीस सौ पचास ओबीसी के लिए, अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ है बाकी अदर्स के लिए। ठीक है, थर्ड स्टेप कंफर्म होने के बाद में आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल के रख सकते हो। रजिस्ट्रेशन के टाइम पे आपसे एक पासवर्ड बनवाएगा, तो उस पासवर्ड को जो भी रिक्वायरमेंट्स है उसके अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। एक कैपिटल लेटर होना चाहिए, एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए, एक नंबर होना चाहिए और एक स्मॉल कैरेक्टर होना चाहिए, और मिनिमम एट लेटर तक का आपका पासवर्ड होना चाहिए और मैक्सिमम थर्टीन कैरेक्टर। ये आपका बार बार लॉगिन करने में नीड पड़ेगी। यहाँ पर नीचे चेक बॉक्स को चेक करके आप आगे चलिएगा, और अगर आप पासवर्ड कभी भूल भी जाते हैं तो आपसे सिक्योरिटी क्वेश्चन जो आपने फिल किया होगा ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन, अभी हम देखेंगे वो, तो वो क्वेश्चन का आंसर डालने के बाद में आपके पास एक वेरिफिकेशन टेक्स्ट जाएगा फ़ोन नंबर पर, और वो आपको यहाँ पर ईमेल पर एक वेरी, अ, उसके बाद में वो एक रीसेट लिंक भेजेंगे आपको ईमेल पर, उस पर क्लिक करने के बाद आप अपना पासवर्ड रीसेट कर लीजिएगा। चेक बॉक्स पर चेक करने के बाद में आपको क्लिक करना है नीचे येलो बटन पर, क्लिक here to proceed. अगले पेज पे जब आएंगे तो ये आपसे बोलेगा कि आप डियर कैंडिडेट्स, जो आपका आइडेंटिटी है वो हम ऑनलाइन वेरीफाई करेंगे थ्रू आधार कार्ड नंबर और any other that proves your identity. ठीक है, इसमें आधार नंबर लेगा वो आपसे, आधार नंबर पे आपको एक ओटीपी आएगा। जैसे ही आप ओटीपी यहाँ पे डालेंगे तो आपका जो डिटेल है, basic detail like date of birth, तो इसमें ऑटोमेटिकली आ जाएगी। ठीक है, अगर आधार नंबर से करना चाहते हो तो आधार नंबर पर टिक करके नीचे आधार नंबर भरिएगा। बाकी अगर किसी और मेथड से भी आप जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है, जनरेट ओटीपी करना है। देन इसके बाद आपका आधार नंबर, आपका नाम, आपकी डेट ऑफ बर्थ और आप आपका जेंडर, ये तीन चारों चीज़ ऑटोमेटिकली वहाँ से फैच हो जाएंगी डिटेल्स। फिर भी आपको नीचे एक बार भरना है अपने पापा का नाम, माता का नाम, ठीक है, जेंडर, आइडेंटिटी टाइप में आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, बैंक पासबुक चाहिए आप लगानी है आपको या ड्राइविंग लाइसेंस लगाना है, तो जो भी ड्राइविंग लाइसेंस या फिर वोटर आईडी कार्ड है तो उसका जो आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर, वो आप यहाँ पे डालना है आपको। ठीक है, इसमें आधार कार्ड का ऑप्शन नहीं है, आपको एक दूसरा आधार कार्ड के अलावा कोई भी एक प्रूफ रखना है यहाँ पे। ठीक है, पता आपको डालना है, अपना पूरा पता डालना है और नीचे अगर पता आपका परमानेंट एड्रेस और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, मतलब प्रेजेंट एड्रेस, तो आपको नीचे चेक बॉक्स पर टिक कर देना है। ठीक है, परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे टिक कर दीजिएगा और आगे बढ़िएगा। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड मैंने आपको बता दिया, आठ से लेकर तेरह कैरेक्टर के होने चाहिए और जो उसमें कैरेक्टर में एक लेटर बड़ा, बाकी छोटे, एक स्पेशल कैरेक्टर और एक मैथमेटिकल नंबर कोई होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर ये सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछेगा तो ध्यान रखिएगा, कभी पासवर्ड भूल जाते हैं तो इसको सिक्योरिटी क्वेश्चन के थ्रू ही आपका पासवर्ड रीसेट होगा। आगे चलते हैं, अपना कैप्चा यहाँ पे फिल करने के बाद में ये सिक्योरिटी पिन आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपको एक बार वो सारी डिटेल्स रिव्यू कराएगा और रिव्यू कराने के बाद में आपको नीचे पूछेगा कि टिक मारना है आपको इन सभी चेक बॉक्स में कि आपने ये देख लिया है, इसमें कोई गलती तो नहीं है, जिसमें गलती नहीं है उसमें टिक मार के आप अगर सबमिट टिक मार देंगे तो नीचे I agree पे चेक बॉक्स पे टिक करके आप NExT पे जाइएगा, सबमिट पे कर दीजिएगा। ठीक है, फिर उसके बाद में अगर आपको इसमें कोई दिक्कत लगती है, कोई एरर आती है तो एडिट रजिस्ट्रेशन पे जाना है। ठीक है, आगे चलते हैं, आपका रजिस्ट्रेशन हो गया है, आपकी मेल पे एक लिंक जाएगा, ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है, नीचे पिन डालेंगे, वेरीफाई करेंगे। जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे ये आपके सामने आ जाएगा कि your account has been verified, your application number has been sent to your mail. तो आपकी एप्लीकेशन आईडी जो है वो आपकी ईमेल पे आएगी, वो ईमेल पे जो आएगी वो एप्लीकेशन आईडी को आपको यहाँ पर डालना है। ठीक है, जो शुरुआत में हमने पेज ओपन किया था। उसके बाद में आपका पासवर्ड जो आपने बनाया है वो लिखना है, सिक्योरिटी पे नीचे जो लिखा हुआ है इसको डाल देना है। फिर लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद में जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे चार स्टेप दिखेंगे। लेफ्ट साइड पे देखिए आप, रजिस्ट्रेशन, एप्लीकेशन, पेमेंट और मोबाइल वेरीफाई। तो चलिए रजिस्ट्रेशन तो हमारा हो चुका है, एप्लीकेशन फॉर्म पे चलते हैं। कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे, उसके बाद में यहाँ पर अपना एड्रेस एक बार देख लेंगे और एड्रेस देखने के बाद में आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है, एग्री पे क्लिक करना है और सेव NExT पे जाना है। उसके बाद में आपको पूरी डिटेल्स एक बार दोबारा से दिखाएगा एप्लीकेशन फॉर्म। इसमें जो भी डिटेल्स आपको रहती है, लाइक स्टेट कौन सा है आपका, नेशनैलिटी क्या है और पीडब्ल्यू कैटेगरी के हैं या नहीं है, अगर है तो वो येस करना है, नहीं है तो नहीं करना है। डायबिटीज़ है आपको नहीं है, आपका जो रेजिडेंस है वो कौन सा एरिया है, कौन सा स्टेट है, कौन सी जगह है, एनुअल इनकम बतानी है, मैरिटल स्टेटस बताना है, मोड ऑफ प्रिपरेशन बतानी है, आपने सेल्फ स्टडी करी थी या कोचिंग से करी थी। ठीक है, आगे चलिए कैप्चा फिल करेंगे, I agree पे क्लिक करेंगे, NExT पे जाएंगे। इसके बाद में सेकंड स्टेप में एग्जाम सेंटर डिटेल्स आपको डालनी है, कौन से स्टेट के लिए भर रहे हैं, कौन से एग्जाम के लिए, यहाँ पे आयुर्वेदा आ जाएगा, परीक्षा का माध्यम क्या है, इंग्लिश हिंदी दोनों में चाहिए। पहला जो विकल्प है आपका स्टेट कौन सी फर्स्ट चॉइस कौन सी होनी चाहिए वो यहाँ पे डलेगी, नीचे आएगी सेकंड स्टेट। और इसमें सिर्फ आपको लिमिटेड स्टेट्स ही दिखा रहा है, फर्स्ट चॉइस में भी सेकंड चॉइस में भी, क्योंकि उसने आपकी डिटेल्स आधार कार्ड से फैच कर ली है। उस आधार कार्ड के आसपास जो भी एरिया पड़ता है, फॉर एग्जांपल आप दिल्ली से बिलोंग करते हैं तो दिल्ली के आसपास दिल्ली है, हरियाणा है और उत्तर प्रदेश है, इन सभी में के जो ये आपके सामने चॉइसेस रख रहे हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। फादर्स की क्वालिफिकेशन बतानी है और क्या ऑक्यूपेशन करते हैं, माता की क्वालिफिकेशन बतानी है, क्या क्वालिफ क्या करती हैं वो। ठीक है, इंटर्नशिप चल रही है या कंप्लीट हो चुकी है, अगर चल रही है तो ऑन गोइंग करिएगा और ऑन गोइंग के लिए यहाँ पर आपको वो डेट डालनी है। यहाँ पर थोड़ा सा परेशान होने वाली बात उन स्टूडेंट्स के लिए जिनकी जो इंटर्नशिप कंप्लीशन डेट है वो थोड़ा लेट है, क्योंकि इसमें लेट वाली डेट को डालने का ऑप्शन ही नहीं है। ठीक है, आप एक काम कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल आपकी इस डेट के बाद अगर आप अभी फॉर्म भरना चाहते हैं, चाह सोच रहे हैं कि फॉर्म भर देते हैं, पता नहीं एक्सटेंड होगी कि नहीं होगी, तो आप एक काम कर सकते हैं, आप अपनी इंटर्नशिप को ऑन गोइंग करिएगा और इसको थर्टी ही क्लिक करके आगे बढ़िएगा। नहीं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अभी जब तक एप्लीकेशन फॉर्म ओपन है, लास्ट डेट से एक दो दिन पहले तक आप वेट करिए, फिर आपको सोचना है कि आपको एग्जाम देना है या नहीं देना है। अगर आपको एग्जाम देना है तो आपको ये तीस तारीख भर के आपको एग्जाम के लिए फीस सबमिट करके आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा और आप एग्जाम देने चले जाना, कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर एक्सटेंड कर दी उन्होंने डेट, तो यहाँ पे आप अपनी एक्सटेंड, अगर आप उस क्राइटेरिया में फिल हो जाएंगे तो आप अपनी एक्सटेंडेड डेट को यहाँ पे डाल के अपना एग्जाम दीजिए, फिर तो आप एलिजिबल हैं। लेकिन दूसरे सिनेरियो में जिसमें अगर वो डेट एक्सटेंड नहीं करते तो आप एग्जाम तो दे पाएंगे, लेकिन you will not be eligible to take admission in any PG college. ठीक है ना, you will be disqualified on the basis of eligibility internship completion date. ठीक है, आप कैप्चा फिल करिए, एग्री पे क्लिक करना है, देन आपको NExT पे क्लिक करना है। आगे चलेंगे तो आपको यहाँ पे डिटेल्स डालनी है, आपने अपनी टेंथ क्लास कब पास करी, उसका स्टेटस क्या था, पास थे, फेल थे, मतलब पास ही थे, तो उसके बाद में ईयरिंग ऑफ पासिंग डालना है, कब पास की। और अगले ऑप्शन में कुछ नहीं करना आपको, क्वालिफाइंग एग्जाम टेंथ और इक्विवेलेंट, स्कूलिंग कहाँ से की, अर्बन है रूरल है, शहर से करी गांव से करी, टाइप ऑफ स्कूल कैसा था आपके पास स्कूल, सरकारी स्कूल था, नवोदय विद्यालय था, केंद्रीय था या प्राइवेट स्कूल से करा आपने। ये सब डालने के बाद में आपको अपनी बेसिक डिटेल डालनी है। यहाँ पे अपना आपको सीबीएसई बोर्ड या जो भी बोर्ड है आपके स्टेट का वो डालना है, स्कूल का नाम डालना है, रोल नंबर डालना है टेंथ का, और मोड क्या था रिजल्ट का, सीजीपीए था या जो भी था, कितने मार्क्स आपके आए हैं, पॉइंट्स में आए तो पॉइंट्स में, ऑब्टेन सीजीपीए और क्यूमुलेटिव उसमें सीजीपीए है तो आपको पता ही होगा कि कैलकुलेट करने का एक मेथड है, उसके उसके थ्रू जाना है आपको। ठीक है, आगे चलेंगे, आगे बात करेंगे कि जो ट्वेल्थ एग्जामिनेशन फॉर्म है, जो आपने ट्वेल्थ क्लास करी थी उसकी बेसिक डिटेल जो ऊपर टेंथ की डाली है same as it is twelfth की डालनी है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अगर फिर ग्रेजुएशन की बात करें तो आपको जो अपियर हो रहे हैं उनको यहाँ पे अपियरिंग डालना है। अपियरिंग करेंगे तो यहाँ पे आपको शायद कुछ भी नहीं मांगेगा। फॉर एग्जांपल आपको इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट या फिर प्रोविजनल डिग्री या फिर परमानेंट डिग्री कुछ भी नहीं बोलेगा वो, इसलिए अपियरिंग इसमें डालेंगे। और आगे कौन अपियरिंग का ईयर कौन सा है, 2024 है। आगे चलेंगे, क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन में आएगा आपका जो भी बी एम एस कर रहे हैं वो डाल देना है। यहाँ पे अपनी यूनिवर्सिटी का नाम डालना है, कॉलेज का नाम डालना है, एड्रेस डालना है, पिन कोड डालना है और अपना जो यूजी पे आप यूजी में जो आपका रोल नंबर रहा है वो डालना है। ठीक है, आगे चलते हैं, कैप्चा फिल करेंगे, एग्री पे क्लिक करेंगे, अपलोड डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पर आपको सौ के बी से नीचे नीचे अपनी फ़ोटो लगानी है और सौ के बी से नीचे ही आपको सिग्नेचर डालना है। दोनों जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में होने चाहिए। दोनों करने के बाद में आपको आगे बढ़ना है। अगर आपका फॉर्मेट गड़बड़ है तो आप रिड्यूस इमेजेस डॉट कॉम पर चले जाएंगे, आपको सामने दिख रहा होगा। इस वेबसाइट पर जाने के बाद में आपको अपने फ़ोटो का लिमिट जो भी साइज़ रिक्वायर्ड है उस पर जाके कम कर लेना है और डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। ज़्यादा साइज़ को कम नहीं कीजिएगा, मेक श्योर कर लीजिएगा फोटो को ओपन करने के बाद कि वो अच्छे से आपका फेस विजिबल है, ब्लर ना हुआ हो। कभी कभी ऐसा हो जाता है कि तीन चार एम बी की फ़ोटो आपने क्लिक करी लेकिन उसको सौ के बी के नीचे लाते लाते फ़ोटो ब्लर हो जाता है, तो ऐसा ना हो, ठीक है। जो भी उन्होंने साइज़ बताई है उसी के अंदर रहे और क्लियर रहे। Same as that for signature. Next पे क्लिक करेंगे। फाइनल सबमिशन के लिए वो रिव्यू कराएगा आपसे डिटेल्स, तो ये रिव्यू कर लीजिएगा, ठीक है। और अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है। अगर कोई भी इसमें इशू लगता है तो आप जो लेफ्ट साइड में कॉलम दिया हुआ है इसमें ऊपर नीचे जा सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको अपनी पर्सनल डिटेल में कुछ एरर दिख रहा है तो आपको पर्सनल डिटेल पे क्लिक करना है। एप्लीकेशन और कॉन्टैक्ट डिटेल्स के नीचे जो पर्सनल डिटेल है या उसमें से कुछ भी अगर एरर आती है तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है, पर्टिकुलर कॉलम में जाना है, उसको एडिट करना है एंड then आपको फिर से इसी पेज पर जाना है। अब उसके बाद में आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करना है। सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर वेरीफाई करने का बहुत ज़रूरी मतलब ये है कि कोई भी डिटेल एनटीए की तरफ से आती है, फॉर एग्जांपल आपका एडमिट कार्ड आ गया तो वो आपको इंटीमेट कर देंगे आपको मैसेज करके। अगर ईमेल आप हमेशा एक्सेस नहीं कर पाते हैं, कुछ इशू आता है तो आपको फ़ोन पे टेलीफोनिकली आपको बता दिया जाएगा थ्रू मैसेज, ठीक है। तो ज़रूर वेरीफाई कर लीजिएगा। उसके बाद सीधा पेमेंट डिटेल्स पे हमें जाना है, कैप्चा फिल करके मोबाइल नंबर का ओटीपी आएगा उसको वेरीफाई कर लेना एंड then आपको देखो ये सारी डिटेल्स आपकी वेरीफाई हो चुकी है। फाइनल सबमिट करना है। फाइनल सबमिट करने से पहले आपको फाइनल सबमिट में सिर्फ आपको पेमेंट करनी है, तो जो भी आप किस जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उसकी पेमेंट करके उसके बाद में आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को सेव कर लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा और कहीं पे TELEGRAM पे ही अपने पर्सनल सेव्ड मैसेज में डाल लीजिएगा या फिर ड्राइव पे, गूगल ड्राइव पे अपलोड कर दीजिएगा फॉर सेफ साइड। कभी मिस ना हो, लैपटॉप ख़राब हो जाता है या फिर आप कहीं पे होते हैं, फॉर एग्जांपल आपने बाहर से निकलवाया साइबर कैफे वगैरह से अपना एडमिट कार्ड, तो उसकी दो कॉपी बना के रखिएगा, एक फाइल में और एक दूसरी जगह पर, या फिर उसकी सॉफ्ट कॉपी भी उसे आपको अपने आप को ईमेल करा लीजिएगा, ठीक है। Thank you so much. इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और एक चीज़ और, TELEGRAM को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर सुबह शाम क्विजेस चल रहे हैं, फिफ्टी सिक्सटी क्वेश्चंस होते हैं और लिमिटेड टाइम होता है। आप अपनी रैंक देख सकते हैं, थ्री हंड्रेड से अबव वहाँ पर स्टूडेंट्स दे रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है वो। तो एक बार चैनल को ज्वाइन करके ज़रूर देखिएगा कि वहाँ पे क्या चल रहा है। TELEGRAM का जो चैनल का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you so much students and all the best wishes for your coming exam.